यह question आपके CVSE 19 में आ रहे होगा है, ठीक है, तरहां दोइस question में कहरा है, point A lies on line segment x, y, joining x and y, ठीक है, मतलब point A जो है न, x, y के ओपर कहीं न कहीं lie करता है, जिसका ratio भी होगा है, xa is to xy ratio 2 is to 5 के form में दिया गया है, और कहरा है कि a also lies on this, ठीक है, तो हम यहाँ पहले बाद में आएंगे, पहले हम point A find out करते हैं, ठीक है, देखो क्या कि given xy, यह आपका x है, और यह आपका y है, x हमार दे रखा है, 6 minus 6, और यह है हमारा, minus 4 minus 1, यहाँ पर आप एजिम कर दो कि कोई point A, sorry, A given है, यह आपका x और y है, जैंदो, ratio xa, xa upon xy, यह दे रखा है, 2 is to 5, ठीक है, हमें xa और ay, के form में ratio चाहिता है कि हमें और m और n मिल जाएगा, ठीक है, फ़र्दर देखो, यह यानि, xa upon xy equals to y5, xa upon, xy को आप break कर सकते हो, xa plus ay में, ठीक है, xy को break कर सकते हो, यह होगी आपका xa plus ay, हमने break कर दिया x, y को upon 2 by 5, अब ध्यान दो, xa, आप cross multiplication कर दो, 5, 2 into xa plus ay, यह होगी आपका 3 xa, equals 2 ay, यह होगी आपका 3 xa, y क्या होगी है, 2 y 3, और xa हमने assume किया है, यह आप इसको assume कर लो, कि हमारा xa, हमारा m है, तो m होगी हमारा 2, और n होगी हमारा 3, ठीक है, मैंने आपको ratio के लिए formula होता है था, कि अगर x1, y1 के form में है, और यह x2, y2 के form में है, और यहाँ पे कोई point P है, तो आप x और y का coordinate कैसे find out करने कोई, यह आपके m है और यह n है, ठीक है, mx2 plus nx1, बस, m का इसके सब, n का इसके सब, same pattern आपको y के लिए में देना है, तो यह आपके x क्या हो जाएगा, mx2 plus nx1 upon m plus n, और similarly y क्यों हो जाएगा, m y2 plus n y1 upon m plus n, यह हमें कई वीटियो में यह formula लिखा है, ठीक है, अब हम यहाँ पोस्ते, यहाँ ध्यान दो, हमारा x1, y1, आप इसको x1, y1 ले तो, x1 क्या हो जाएगा, 6 और y1 क्या हो जाएगा, हमारा minus 6, और यहाँ पे x2 क्या हो जाएगा, minus 4, और y2 क्या हो जाएगा, minus 1, ठीक है, अब हम यह point find out करेंगे, साड़ा value हमने पहले ले लिया है, इस value से हम क्या करेंगे, x और y find out करेंगे, आपका x क्या हो जाएगा, mx2, m यह समय direct value लिखे रहा हूँ, mx2, m क्या है, 2, m2 और x2 हमारा क्या है, minus 4, plus nx1, n क्या हमारा, 3, और x1 क्या हमारा, 6, upon m plus n, यानि 3 plus 2, यह क्या हो जाएगा, minus 8, plus 18, upon 5, यह गे 10 by 5, यह आपके 2 हो गया, y क्या हो जाएगा, m y2, m क्या हमारा, 2, और y2 क्या हमारा, minus 1, plus n y1, n क्या हमारा, 3, और y1 क्या हमारा, minus 6, ठीक है, फिर सब्सक्राइगा, m हमारा 2 है, और y2 क्या है, minus 1, फिर हमारा यह n 3 है, और y1 क्या हमारा, minus 6, upon 3 plus 2, यह क्या हो गया, minus 2, minus 18, upon 5, ठीक है, कोई डाउट को नहीं, यह होगी आपका, minus 20, upon 5, यह होगी, minus 4, यानि, आपका, x और y कोडिनेट हो गया, point a कर कोडिनेट, 2 और minus 4, ठीक है, इस question नहीं, यहां तक तो पहुच गया, यह हमें मिल गया, ठीक है, आपको k पूछा जा रहा है, लेकिन उसके लिए, hints अप्लाई किया गया है, कि a point lies on this line, अगर a point, a point अगर इस line पर लाई करेगा, यह value इसको satisfy करेगा, ठीक है, तो next step, as, a, lies on, 3x, plus k, y, plus 1, equals 0, ठीक है, यह अगर इस point पर लाई करते है, तो यह value इसको satisfy करेगा, यानि, 2x कितना है अबढ़ा, sorry, calculation दें, अंदगना उतर, 3x कितना है अबढ़ा, 2, plus k, y कितना है अबढ़ा, minus 4, plus 1 equals 0, यह हो गया, 6, minus 3k, equals 0, यह हो गया, k equals 2, आप से यह value पुछा जाए था, k की value पुछा जाए था, ठीक है, कोई doubt तो नहीं है, यह आपके board में आ चुका है, important question है, इस type का question कहीं आता है, ठीक है, ठीक है, अब आप इसको like कीजिए, subscribe कीजिए, ठीक है, जो भी doubt हो, आप इसको comment box में डालिए, की झाए, और सेखर कि अज़ रेको, की झाता हो, की झाता है, झाल झाल